हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ आपका होस्ट अर्मान और आप देख रहे हैं रिस्लिंग पीडिया दोस्तो कल की स्मैकडान में शेमस एक डॉक्टर को लिकर आएंगे और वो जेफाडी को ड्रग टेस्ट लेने के लिए और शेमस जेफाडी को नशरी भोलेंगे इसलिए जेफाडी उनका यूरीन कप में से शेमस की मुँपर फिक देंगे वैसे दोस्तो आपको क्या लगता है कि बैकलेच 2020 में इन दोनों के मैच में कोन जीतेगा शेमस या फिज जेफाडी कॉमेंट करेंगे मुझे जहू बताइएगा दोस्तो डैनियल ब्रैन और एजे स्टाइल्स वैकेंट इंटर कॉंटरेंडल चैंपेंशिप के टूर्नमेंट के फाइनल रौन में पहुच गये हैं और इन दोनों का मैच इस अफ़ते की फ्राइडे नैट्स में होगा इंटर कॉंटरेंडल चैंपेंशिप के लिए और दोस्तो मुझे ऐसा लगता है कि एजे स्टाइल्स जीत कर नियू इंटर कॉंटरेंडल चैंपेंट बन सकते हैं वसे दोस्तो आपके हिसाब से डैनियल ब्रैन और एजे स्टाइल्स में से कौन जीत कर नियू इंटर कॉंटरेंडल चैंपेंट बनेंगे कॉमेंट करके मुझे बताएं ब्राउन्स श्रोमन और उनके बैकलाच 2020 के अपोनेंट दमेज और जौन मौरिसन के बारे में दोस्तो पिशफ्ट स्मैकडॉन में मेज और मौरिसन ने मिलकर ब्राउन्स श्रोमन को बहुत परिशान किया लेकिन आखिर मिस श्रोमन ने उस वैन को ही उलड़ दिया जिसमें ये दोनों बैठे थे और दोस्तो डबलबडी ने अनाउंस किया है कि इस सफते के फ्राइडे नाट स्मैकडॉन में हेवी मशिनरी रियूनाइट करेंगे और टीम अप करेंगे ब्राइडे नाट स्मैकडॉन के साथ और फेस करेंगे डॉल जिगलर, दमिस और जॉन मॉरिसन की टीम को 6-man tag team मैच में वैसे दोस्तो आपको याद दिलाना चाहूंगा कि ओटेस Money in the Bank कांट्राक विनर भी है इसलिए अगर उन्हें मौका मिला तो वो इस अफते Friday night Smackdown में ब्राउन्स ट्रोमन पर क्याशिन भी कर सकते हैं तो दोस्तो आपके इसाप से ब्राउन्स ट्रोमन और दमिस और जॉन मॉरिसन की बैकलेफ 2020 के मैच में कोन जीतेगा कॉमेंट करके मुझे बताएं और इस अफते के Smackdown इंडिया में Saturday 13 जून की सुबा साले 5 बे से Sony 10-1 और Sony 10-3 पर देगा और आप कोई वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और इस अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और मैं आप से जल्दी मिलता हूँ तब तक के लिए गुड़ बाई